जय माता दी दोस्तों, Puja Shaktti में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है हमारे शास्त्रों के अनुसार हम जब पेड़ पत्तियों से किसी भी प्रकार के उपाय या कोई भी कार्य करते हैं तो वो हमें जो है बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहते हैं। आप सभी जानते हैं कि Shiv जी को आक, मदार का जो फूल होता है वो कितना प्रिय होता है। अगर आपके जीवन में किसी भी प्रकार का या कुंडली में कोई भी अशुभ ग्रह का प्रभाव हो रहा हो तो इन सबसे छुटकारा पाने के लिए आक के जो पौधे होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा कारगर होते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं शिवपिंडी पर इसके फूल जो हैं सफ़ेद रंग के मदार, इसे मदार के फूल भी कहा जाता है और इससे जो है कई प्रकार के उपाय किए जा सकते हैं। Shiv महापुराण में भी इनकी व्याख्या बताई गई है। ये घरों के आसपास अधिकतर देखा जाता है और ये बहुत आसानी से मिल भी जाता है। जिनके पास पैसा टिकता नहीं है और हमेशा पैसे की तंगी छाई रहती है, उनसे बचने के लिए घर के मुख्य दरवाजे पर हमें जो है मदार की जड़ को काले कपड़े में लपेट कर लटका देना चाहिए। ऐसा करने से घर की जितनी भी नेगेटिव एनर्जीज़ हैं वो घर में से बाहर चली जाती हैं और बुरी एनर्जीज़ जो होती हैं वो घर में प्रवेश नहीं कर पाती हैं। साथ ही साथ सुख समृद्धि की वृद्धि होती है। ये जो पौधा होता है ये धर्मशास्त्रों में काफ़ी इसकी गणनाएँ जो बताई गई हैं, इसकी महिमाएँ भी काफ़ी बताई गई हैं और Shiv महापुराण में ख़ास तौर पर इसके बारे में बताया गया है। अगर आपके बच्चे को बार-बार नज़र लगती है, बच्चा चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, इससे भी निजात पाने के लिए सबसे आसान तरीका है कि 108 इसके फूल की माला बनाकर आप बच्चे को पहना दें, रात भर पहना रहने दें और इसे जो है किसी भी Shiv मंदिर में जाकर आप अर्पण कर कर आ सकते हैं। इससे बच्चे की नज़र दोष जो है दूर हो जाती है। बुरी नज़र से कई बार तबीयत भी ख़राब हो जाती है, तब भी इस जो सफ़ेद आक या मदार के फूल होते हैं इनकी माला पहनाकर आप जो है इसे घर के बाहर रख सकते हैं। इससे भी जो है वो दोष समाप्त हो जाता है। अब सभी जानते हैं कि बाबा भोले बाबा को जो है सफ़ेद आँख के फूल कितने ज़्यादा प्रिय होते हैं। Shiv जी की पूजा आराधना में ख़ास तौर पर इनका बहुत विशेष महत्व बताया गया है। सभी को दुख, जितने भी दुख होते हैं उन्हें दूर करने के लिए सफ़ेद आँख के फूल जो हैं Shiv मंदिर में जाकर हमें अर्पण करने चाहिए, Shiv पिंडी पर हमें चढ़ाने चाहिए। हमें भोले बाबा के ऊपर इन फूलों की जो माला है इसे अर्पण करना चाहिए, जिससे आपके जीवन में सुख समृद्धि बनी रहे। अगर आप कोई भी कार्य करने से पहले, जैसे कहा जाता है श्वेत आक की जो इसकी साधना का भी बहुत महत्व बताया गया हमारे शास्त्रों में, तो श्वेत आक के नीचे बैठकर प्रतिदिन साधना करने से जल्दी ही किसी भी फल की प्राप्ति होती है। यानी आपके जीवन में अगर कोई ऐसी विशेष मनोकामना है जो आप प्राप्त करना चाहते हैं, तब आप आक के वृक्ष के नीचे बैठकर ओम गण गणपते नमः का एक माला अगर जाप करते हैं तो हर क्षेत्र में आपको लाभ के साथ साथ आपको फलों की प्राप्ति होती है। ये ख़ास तौर पर व्यापार वृद्धि में बहुत ज़्यादा सहायक बताया गया है। आक के वृक्ष के नीचे या मदार के वृक्ष के नीचे साधना करने से आपके जीवन में सभी सुखों की प्राप्ति होती है। ये जो वृक्ष है ये बहुत ज़्यादा विद्यमान बताया गया है। इसके नीचे अगर आप बैठकर कोई भी साधना आराधना करते हैं तो उसकी फलों की प्राप्ति होती है, क्योंकि यहाँ पर आपके Shiv जी जो हैं वो अति प्रसन्न होते हैं, गणपति जी बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं। साथ ही साथ इससे आपके जीवन में किसी भी प्रकार की शत्रु पीड़ा हो या आपके जीवन में बिजनेस को लेकर अगर कोई प्रॉब्लम हो तो वो सभी जो है दूर हो जाती हैं। तो आशा है आज का वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। आज अपने वाणी को यहीं विराम देते हुए हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।